Moradabad के एसएसपी हेमराज मीणा ने पुलिस लाइन में साइबर अपराधियों के गैंग का खुलासा करते हुए साइबर क्राइम थाने की पूरी टीम को शाबाशी दी है। एसएसपी हेमराज मीणा ने बताया कि बड़ी मुश्किल से साइबर क्राइम थाने की पुलिस द्वारा इस गैंग के पांचों सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है। सर्विलांस टीम और साइबर थाने की पुलिस द्वारा दूसरे राज्यों से इन्हें किसी तरह मुरादाबाद बुलाया गया और इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पकड़े गए लुकमान पुत्र खुर्शीद, अशफाक पुत्र स्वर्गीय रहमान, मोहम्मद यूनुस पुत्र छोटे, अफरीद खान पुत्र कमाल और नासिर पुत्र स्वर्गीय जानू, ये सभी और इनके अन्य साथी लोगों को व्हाट्सएप पर या यूट्यूब पर अश्लील वीडियो सेंड किया करते थे। बाद में खुद को पुलिस अधिकारी बताते हुए उसे ब्लैकमेल किया करते थे। इस गैंग के सदस्यों द्वारा व्हाट्सएप पर किसी मिलने वाले की डीपी लगाकर उससे पैसे मांगा करते थे, यह कहकर कि वह मुश्किल में है। इस गैंग के द्वारा अब तक अलग अलग लोगों से लगभग 9.5 लाख रुपए की ठगी की वारदातों को अंजाम दिया जा चुका है। एसएसपी हेमराज मीणा ने बताया कि इनके कब्जे से 3 लाख से अधिक ठगी गई रकम, 2 मोबाइल फोन, 4 डेबिट कार्ड, 5 फर्जी सिम कार्ड और 17 आधार कार्ड, 13 पैन कार्ड, 1 DL, 2 passbook, 1 voter ID card भी बरामद किया गया है। एसएसपी हेमराज मीणा ने इस सराहनीय कार्य के लिए SSP crime Subhash Chandra Gangwar, inspector थाना cyber Dharmendra Singh, sub inspector Manoj Kumar, Mahesh Kumar, head constable Vijay Singh और प्रशांत की काफ़ी प्रशंसा भी की है। एसएसपी ने बताया कि ये लोग सोशल मीडिया पर फर्जी अकाउंट बनाकर नए नए तरीकों से लोगों को अपने जाल में फंसाया करते थे और बाद में उन्हें ब्लैकमेल करते हुए मोटी रकम वसूलते थे। इतना ही नहीं, अश्लील वीडियो दिखाकर सामने वाले का चेहरा कैप्चर कर लिया करते थे और उसको एडिट करते हुए ब्लैकमेल किया जाता था।
सर आज यहाँ पर सर प्रेस वार्ता की गई, क्या मामला सर?
देखिए, आज जनपद मुरादाबाद में जो साइबर थाना है उसके द्वारा
चांद भाई आईडी ऊपर कर दो,
इतनी ऊपर मत करो आईडी यार।
एक इंटर स्टेट गैंग है जिसको पकड़ा गया है, जिसमें 5 लोगों की इसमें गिरफ्तारी की गई है। और ये वही गैंग है जो कि व्हाट्सएप कॉलिंग करके और फेसबुक के जो अकाउंट होते हैं उन पर फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज के और लोगों से फिर दूसरे के अकाउंट में पैसा जो डलवाने का जो काम करते थे, या फिर व्हाट्सएप पे जो चैटिंग के दौरान पहले चैटिंग करते थे और उसके बाद में वीडियो कॉल करके जो अश्लील चैट करने के बाद में उन लोगों को डरा के धमका के और फिर उसके बाद में यूट्यूब पे डालने की धमकी देना, इंस्टाग्राम पे डालने की धमकी देना, और साथ ही साथ उसके बाद में पुलिस अधिकारी बन के और ये फिर उनको धमकाते थे कि यदि आपने ये सब चीज़ नहीं किया तो आपके खिलाफ में कार्रवाई होगी, मुकदमा होगा।
थोड़ा नीचे कर ले यार। देख रहा हूँ उसका हाथ कहाँ जा रही है।
तो ये इस तरीके से ये जो पूरा गैंग है काम कर रहा था। और ये राजस्थान के जो थाना सीकरी के रहने वाले हैं, दो लड़के, एक लुकमान और अशफाक हैं। ये जनपद जो डीग में डीग पड़ता है वहाँ पे थाना सीकरी है, वहाँ के हैं दो लोग। और एक यूसुफ पुत्र छोटे हैं जो कि ग्राम स्योहारा थाना बिलारी के रहने वाले हैं। एक अफरीद खान है जो कि थाना चौपा की जनपद अलवर के रहने वाले हैं। और एक नासिर हैं जो कि थाना छाता जनपद मथुरा के रहने वाले हैं, यूपी के। तो इस तरीके से ये जो लोग हैं ये बॉर्डरिंग जो जनपद है हमारे, जैसे कि मथुरा जनपद है और इसको इधर डीग जनपद है और अलवर जनपद के जो मेवात क्षेत्र के जो लोग थे, ये सब मिलके आपस में एक गैंग बना रखा था इन लोगों ने। और आसपास में ऐसे बहुत सारे बच्चों को इन्होंने इस तरह की ट्रेनिंग दे रखी है कि वो गांव में ये सब लोग इकट्ठे होकर कोई कॉल करता था तो कोई चैटिंग करता था और कोई बैंक अकाउंट के माध्यम से उनके पैसे ट्रांसफ़र करता था। कई एटीएम इन्होंने फर्जी एटीएम ले रखे थे लोगों के, जिनसे कि एटीएम से पैसा विड्रॉल कर लेते थे। इस तरीके से आज इनकी गिरफ्तारी की गई है और इनको आईपीसी की धारा 467, 68, 71 और 411, इसके साथ में IT act की धारा 66 डी के तहत इनको गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है। और इनके पास से जो बरामदगी हुई है उसमें 3,07,000 रुपये नकद इनके पास से मिला है, 4 मोबाइल फ़ोन मिले हैं, 4 डेबिट कार्ड मिले हैं, 5 फर्जी सिम मिली है, 17 आधार कार्ड मिले हैं, साथ ही साथ 13 पैन कार्ड है, 1 डीएल है और 2 पासबुक और 1 वोटर आईडी कार्ड इनके पास से मिली है। और इस पूरी कार्रवाई में हमारी जो थाना जनपद मुरादाबाद में जो साइबर थाना है उसकी जो टीम है, उनके जो प्रभारी है धर्मेंद्र, और उनकी टीम ने इसमें काम किया। साथ में जो हमारी सर्विलांस टीम है, साइबर टीम है, इन सब लोगों ने इसका सहयोग किया। और ये एसपी क्राइम साहब और सीओ क्राइम है, इनके नेतृत्व में इन लोगों ने काम करके और ये एक अच्छे गैंग को पकड़ा है। और पहली बार ऐसा हुआ है कि हम लोग पहले जो पैसा है उसको ब्लॉक करा दिया और उसके बाद में उसको वापस करा लिया। ये काम अक्सर करती रहती है हमारी साइबर टीम, लेकिन जो पूरी गैंग है इसको पकड़ने में बहुत मेहनत करनी पड़ी। और इन लोगों ने बड़ा ही वहाँ पे कॉकस बना रखा है कि वहाँ से गाँव में से जब इनको पकड़ पूछताछ के लिए लाया जाता है तो बहुत मुश्किल से ये लोग आ पाते हैं। और इनको पूछताछ के लिए फिर यहाँ पे लाया गया, सारी चीज़ों को वेरीफाई करने के बाद में इनको आज साइबर थाने से इनको अरेस्ट किया गया यहीं से, और अरेस्ट करके इनको जेल भेजा गया।
सर कितने समय से काम कर रहे थे ये?
सर, कितने कितने लोगों को अब तक शिकार बना चुके हैं, कितने इनकम कर चुके हैं?
इन लोगों से जो जानकारी मिली है, पूछताछ में जानकारी मिली है कि ये लोग बहुत दिनों से ये काम कर रहे हैं और जो 2-3 लोग हैं उन्होंने करोड़ों रुपए की ठगी की है और उनके अकाउंट्स में 2-2, 3-3 करोड़ रुपए का ट्रांजेक्शन है, उनकी हम डिटेल्स को वेरीफाई कर रहे हैं। और इन सारी जो प्रॉपर्टी इन्होंने जो अर्न की है, जो पैसा अर्न किया है, इससे इन सब लोगों ने महंगी महंगी गाड़ियाँ और इन्होंने घर भी बनाए और बिजनेस भी अपना शुरू किया है। तो इस तरीके से इन्होंने इसको एक बिजनेस का रूप दे दिया है, धंधा बना दिया है। और इस कार्रवाई से इन लोगों को ज़रूर एक वो मिलेगा। और इसमें बाकी जो इनका बहुत बड़ा गैंग है, कभी 30-40 लोगों का, तो उस पर हम लोग काम करेंगे। और भी जो लोग हैं उनके खिलाफ जो इसमें वांछित किए गए हैं कुछ लोग, उनके खिलाफ भी पुलिस हमारी काम करेगी। और साथ ही साथ जो अन्य जो गैंग जो इनसे कनेक्टेड गैंग है उन पर भी हम लोग काम करेंगे, क्योंकि लगातार इस तरह की जो घटनाएं प्रकाश में आती रहती है कि किसी के साथ में फेसबुक को अकाउंट को हैक कर लिया है या उसके जो उसकी फर्जी आईडी बना के पैसे डलवा लिए, या फिर कोई उसको इंस्टाग्राम पे कोई फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज के फिर पैसे मांग लिए, और या जो वीडियो चैट करते हैं जो व्हाट्सएप पे, उस पर भी लगातार इस तरह की जनपद में सूचनाएं आती रहती है। तो ये एक अच्छा एक प्रयास है और इसके लिए मैं पूरी मेरी जो टीम है इसको 15,000 रुपये का नगद पुरस्कार भी देता हूँ।